हिंदू महासभा द्वारा महात्मा गांधी की पुण्यतिथि को शौर्य दिवस के रूप में मनाए जाने पर मुस्लिम उलेमा भी अब विरोध में उतर आए हैं। देवबंद के उलेमाओं ने हिंदू महासभा पर पाबंदी लगाने की मांग की है। उलेमाओं का कहना है कि हिंदू महासभा के लोगों ने शर्मनाक हरकत की है। सरकार को हिंदू महासभा के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उस पर पाबंदी लगा देनी चाहिए और इतना ही नहीं, आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें जेल भेज देना चाहिए।
अलीगढ़ में देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के साथ में उनके एक पुतला बना करके उनके साथ जो घिनौनी हरकत की है, उस पर गोलियां चलाना, मिट्टी का तेल छिड़क कर आग लगाना, यौम आज़ादी के मौके पर इस तरह की हरकत करना और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के साथ में जो घिनौनी हरकत की है, महात्मा गांधी जी के कातिल के अमर रहो के नारे लगाना और महात्मा गांधी जी के साथ में इस तरह की घिनौनी हरकत करना, तो गोया इसका मतलब इससे बड़ा दहशतगर्द और कौन हो सकते हैं। हिंदू महासभा के लोग सबसे बड़े दहशतगर्द हैं जो देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी पर गोली चला रहे हैं और गोडसे के नारे लगा रहे हैं कि वो अमर रहे। मैं हुकूमत हिंद से और Yogi हुकूमत से ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ, फौरी तौर पर वो इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें और तमाम लोगों की निशानदेही करके इनको जेल की सलाखों में डाला जाए। सुप्रीम कोर्ट देश के उच्च न्यायालय से भी हम ये अपील करना चाहते हैं अपनी तमाम तंजीमों की तरफ से कि इन ऐसी तंजीमों के खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई हो और इनके तमाम ऑफिस बंद किए जाए और इन पर जो है पाबंदी लगाई जाए।
आपको बता दें कि हिंदू महासभा के राष्ट्रीय सचिव पूजा शकुन पांडे और कार्यकर्ताओं ने महात्मा गांधी के पुतले को गोली मारी और उनके पुतले को दहन किया था। इतना ही नहीं, कार्यकर्ताओं ने महात्मा गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे के चित्र पर माल्यार्पण करते हुए मिठाइयां भी बांटी थीं। सहारनपुर से रामकुमार पुंडीर की रिपोर्ट, Punjab Kesari टीवी।